गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे नेपाल वर्सेस नमीबिया के बीच जो दोस्तों होने वाला है triangular T twenty I series का पहला मैच। नेपाल नमीबिया के बीच वो ये होगा मैच और अगले दिन नीदरलैंड दोस्तों खेलेंगे। देखो ये जो वेन्यू होगा ना, इसी में हमने कुछ दिन पहले cricket world cup league two के मैचेस कवर किए थे, तो उसका एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूंगा। प्लस इस मैच के साथ साथ दोस्तों आपको दो ई सी एस का वीडियो दूंगा मैं, यूरोपियन क्रिकेट लीग का, ई सी एल का, और ऑलरेडी लाइव है दोस्तों आपके लिए जो चल रहा है डब्ल्यू पी एल उसके coverages. Next day cricket world cup league two का दोस्तों यू ए ई लेग में मैचेस होंगे, तो वो भी कवर करेंगे। तो गाइस आप अगर चैनल में न्यू हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। ठीक है, आते हैं एनालिसिस में। देखो त्रिभुवन क्रिकेट ग्राउंड पे होगा मैच ग्यारह पंद्रह में, और ये वेन्यू ना अभी अभी हमने जब ओडीआई मैचेस कवर किया था, देखो इनिशियली पेसर्स को सपोर्ट होता है, बैटिंग बहुत टफ होता है और अर्ली विकेट्स गिरते हैं दोस्तों। ठीक है, फर्स्ट इनिंग्स में जो टीम बैट करता है ना वो ज़्यादातर मैच हारा था। तो दोस्तों यहाँ पे आपको चेजिंग ही लेते हुए दिखेंगे दोनों टीम, और इनिशियली जो बॉलर बॉलिंग करेंगे पावर प्ले में और फर्स्ट इनिंग्स का जो प्लेयर डेथ में बॉल करेगा वही बॉलर होता है फर्स्ट बॉलर पावर प्ले और डेथ करता है, तो वो बहुत वाइटल है, उसको मत छोड़ना। ग्राउंड ग्राउंड में दोस्तों अट्ठाईस में से पंद्रह बार बैट फर्स्ट ने विन किया, बारह बार चेसिंग ने विन किया। टी ट्वेंटी आई का मैं रिकॉर्ड बोल रहा हूँ। नेपाल के प्लेयर्स अगर देखोगे, भुर्तेल आपको ओपन करते हुए दिखेगा आसिफ शेख के साथ। अब देखो टी ट्वेंटी आई में Anil Shah regular one down player नहीं है, बट मुझे लगता है इस मैच में वन डाउन ही खेलेंगे। इन्होंने अच्छा खेला, अटैकिंग क्रिकेट खेलता है, तो टू डाउन रोहित पौडेल होगा, कुशल मल्ला, दीपेंद्र सिंह आयरे। मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों देखो यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड कर रहा हूँ, ड्रीम इलेवन में अभी भी ना अविनाश बोरा एडेड नहीं है। अगर अविनाश बोरा खेलता है, बॉल फर्स्ट बहुत वाइटल है। इन्होंने लास्ट टाइम जब टी ट्वेंटी आई सीरीज़ खेला था ना, जब ओमान वगैरह आया था दोस्तों यहाँ पे, तो मोस्ट यूएई वगैरह आया था, यूएई के साथ शायद फाइनल हुआ था, उस सीरीज़ में ना अविनाश बोरा डेथ में बॉल डाल रहा था और विकेट बहुत सारा निकाला था डेथ में। कीप it in mind दोस्तों, बॉल फर्स्ट हुआ तो बोरा डिफेंशियल होगा, ठीक है, अगर खेलता है और ड्रीम इलेवन में लिस्टेड होते हैं तो। एनालिसिस में देखते हैं कुशल भुर्तेल, इन्होंने ओडीआई में एक ही बैटर इस टीम से रन बनाया, वो था भुर्तेल, छियासठ, लास्ट ओडीआई में जीरो विकेट, उससे पहले अठारह तीन विकेट, चौबीस अट्ठाईस चार विकेट। अगर देखोगे ओपोनेंट नमीबिया के पास बहुत सारा लेफ्टी बैटर है, तो यहाँ पे मुझे भुर्तेल विद बॉल कम इफेक्टिव लग रहा है, but with bat enough effective है, तो टीम में इसको बैक करना पड़ेगा। मस्ट पिक प्लेयर है दोस्तों। हाँ, अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ तो भुर्तेल को टफेस्ट बॉलर रूबेन टोपलमैन को पावर प्ले में दो ओवर एटलीस्ट खेलना पड़ेगा, वो टफेस्ट काम होगा। अदरवाइज दोस्तों ये प्लेयर सॉलिड है और इनफॉर्म प्लेयर है Kushal Bhurtel. As a player रखो, इस वेन्यू में इसने चौदह इनिंग्स में इकतालीस का एवरेज से पाँच सौ सत्ताईस रन बनाया, और स्पेशली मैंने जो नोटिस किया भुर्तेल बैटिंग पर ज़्यादा अच्छा करता है। आसिफ शेख चेजिंग में ज़्यादा अच्छा करता है, वेन्यू में बत्तीस का एवरेज है, टी ट्वेंटी आई करियर में पच्चीस का एवरेज है, सात सौ सेवन एट्टी एट रन है तैंतीस मैच में टी ट्वेंटी आई में। रिसेंटली ओडीआई में सत्रह अट्ठावन चौवन चार दस, ये चौवन जो दिख रहा है ना वो चेजिंग में आया था। क्या ये सेफ है? देखो वीकी सेक्शन में अनडाउटेडली सेफेस्ट पिक है, तो बैक कर सकते हो, ठीक है।
अनिल शाह डिफेंशियल होंगे, हिटर नेचर का प्लेयर है दोस्तों, यूज़ कर सकते हो। ओडीआई में 10 मैच में 33 के एवरेज से रन बनाया, बेसिकली ओडीआई करियर है और ओडीआई में दोस्तों इस वेन्यू में इसने रन भी अच्छा खासा बनाया। ये दो सौ एक सौ बासठ जो दिख रहा है ना, ये गलत दिख रहा है, ये भूल जाओ, ठीक है, ये अभी नहीं है, अभी इसका बहुत गिर गया है। रिसेंटली ओडीआई में कीर्तिपुर में ही देखो इन्होंने सात जीरो सत्तावन बनाया था एक मैच में, आठ एक सौ बारह और पचास बनाया था। ज़्यादातर मैच कीर्तिपुर में ही हुआ। रिसेंटली इन्होंने ओडीआई खेला नेपाल के लिए, ठीक है, ये वेन्यू का रिकॉर्ड भूल जाओ। अब देखो रोहित पौडेल, इस वेन्यू में 11 मैच में 48 के एवरेज से 428 रन बनाया, बहुत सॉलिड ऑप्शन है। टी ट्वेंटी आई करियर में दोस्तों इन्होंने अब तक 34 मैच में 30 के एवरेज से 779 रन बनाया। एक चीज़ क्या है ना, मैंने नोटिस भी किया था, रोहित पौडेल ना चेजिंग बहुत अच्छा करता है। इसने जितना बार बैटिंग फर्स्ट किया था ना रिसेंटली ओडीआई में, क्योंकि नेपाल ज़्यादातर टाइम्स बैट फर्स्ट किया था, इसने दोस्तों आउट हो गया। चेजिंग में एक बार इसको बैटिंग नहीं मिला, बट जब जब इसको चेजिंग मिलता है ये ज़्यादा बेटर होता है। रिसेंटली ओडीआई में सोलह जीरो जीरो एक विकेट, एक विकेट, एक रन, एक wicket, do not balls eighty seven run, दो विकेट, आठ रन, चार विकेट। दोस्तों परफॉर्मेंस ना इसका बहुत ख़राब था रिसेंटली फिनिश्ड ओडीआई सीरीज में, बट यहाँ पे आपको एक चांस होता है कि आपको बॉलिंग करते हुए दिखे, क्योंकि ओपनर के पास लेफ्टी बैटर ज़्यादा है, बट ये बैटिंग से फॉर्म में नहीं है बंदा रोहित पौडेल। कुशल मल्ला बैक करना चाहिए आपको, और देखो ये टी टेन फॉर्मेट है और इसको टीम प्रमोट भी करेगा बैटिंग के लिए, ऊपर हार्ड हिटर है और ये फॉर्मेट इसको सूट करेगा। ओडीआई में रिसेंटली कुछ खास नहीं खेला, दो रन जीरो विकेट, छत्तीस एक विकेट, जीरो विकेट, पंद्रह जीरो, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, बट बैटिंग से परफॉर्मेंस नहीं है, बट ये T ten T twenty format है, टीम इसको प्रमोट करेगा और ये खुल के खेलेगा। As a player at least रख सकते हो, कैप बीसी भी बना सकते हो। कैप बीसी में एक ही प्रॉब्लम है, ओपोनेंट के पास ज़्यादातर लेफ्टी बैटर है, keep it in mind. Dipendra Singh Airee इस मैच में अच्छा कैप बीसी है, क्योंकि ये ना बैटिंग से पॉइंट्स प्रोवाइड कर सकता है, अच्छा बड़े शॉट्स लगाते और ओपोनेंट के पास मैंने अभी डिस्क्राइब किया आपको लेफ्टी बैटर ज़्यादा दिखेगा, तो ये right arm off spinner play में आएगा दीपेंद्र सिंह आयरे। टी ट्वेंटी में तिरपन मैच, अड़तीस का एवरेज, तेरह सौ प्लस रन, छिहत्तर ओवर पच्चीस विकेट। वेन्यू में बारह इनिंग्स में फोर एट्टी एट रन, सत्तर का एवरेज, इक्कीस ओवर आठ विकेट। तगड़ा चॉइस है, तगड़ा। सोमपाल कामी टी ट्वेंटी में पचपन मैच में एक सौ सतहत्तर ओवर में बावन wicket, two sixty seven run, lower order hitting, एक आधा विकेट मिलता है। बॉलिंग फर्स्ट बहुत तगड़ा है क्योंकि इनिशियली पीस में स्विंग मिलेगा, इनिशियली पेसर्स को सपोर्ट होगा और ये डेथ में भी आ सकता है। बॉल फर्स्ट ज़्यादा तगड़ा है। वेन्यू में तेरह इनिंग्स में बयालीस ओवर ग्यारह विकेट। गुलशन झा चौदह टी ट्वेंटी मैच में सिर्फ बारह विकेट है और थर्टी नाइन ओवर्स है, बट रिसेंटली इसने बॉलिंग से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया था, बट ये टी टेन है, सॉरी टी ट्वेंटी आईस है, तो यहाँ पे शायद ये बॉलिंग ज़्यादा करते हुए दिखेंगे, थोड़ा लोअर ऑर्डर हिटिंग करते हैं। वेन्यू में चार मैच सत्तावन रन, तेरह ओवर पाँच wicket. Karan KC ball first differential है, पचपन टी ट्वेंटी में सेवेंटी नाइन विकेट। वेन्यू का रिकॉर्ड देखो, सत्रह इनिंग्स में अट्ठाईस विकेट। दोस्तों बहुत तगड़ा वेन्यू का रिकॉर्ड है, मैं इसका वेन्यू का रिकॉर्ड बता रहा हूँ, बहुत ही तगड़ा रिकॉर्ड है।
स्पेशली बॉल फ़र्स्ट आपको डेथ भी करते हुए दिखेगा करण केसी। तो दोस्तों ये जो बंदा रहेगा ना आपके लिए बहुत तगड़ा चॉइस रहेगा करण केसी, स्पेशली वाइल देखो ना ball first. Okay, Avinash Bora ये ना ड्रीम इलेवन में लिस्टेड नहीं है, अगर खेलता है ना इस वेन्यू में पंद्रह इनिंग्स में सोलह विकेट, अड़तालीस मैच में चौंसठ विकेट टी ट्वेंटी I में। मैंने लास्ट टाइम देखा था, नोटिस किया था कि अविनाश बोरा को ना टीम डेथ में यूज़ कर रहा था। ये पावर प्ले में ज़्यादा नहीं डालता है, मैक्सिमम सिक्स ओवर डालेगा, अदरवाइज ये मिडल ओवर और डेथ में करेगा और तब विकेट मिलने का हाई पॉसिबिलिटीज होता है, specially ball first. Lalit Rajbanshi left arm orthodox bowler दोस्तों, बैक कर सकते हो। एक ही प्रॉब्लम है ओपोनेंट के पास ज़्यादातर राइट लेफ्ट ही बैटर है। पावर प्ले में राइट ही बैटर बैटिंग करेगा बट मिडल ओवर में ज़्यादातर लेफ्ट ही है इरासमस को छोड़ के। तो एक पॉसिबिलिटीज है इसका इस मैच में ज़्यादा परफॉर्मेंस डिलीवर ना करने का, बट ये अनडाउटेडली सेफ ऑप्शन है। तीन इनिंग्स में छः विकेट, बॉलिंग फर्स्ट ज़्यादा बेटर है compare to ball second. Bench में सुदीप जोरा अठारह match eight one eighty nine run one down खेलते हैं दोस्तों, शायद यहाँ पे जगह ना मिले। अनिल शाह को वन डाउन खेलना चाहिए। विवेक यादव तेरह मैच में छः ओवर में विकेट एक है, इग्नोर करेंगे। आरिफ शेख ये शायद टी ट्वेंटी आई नहीं खेलेंगे गाइस, शायद आरिफ शेख ना खेले टी ट्वेंटी I में मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों। ओडीआई में लास्ट दो मैच खेला था बाईस और अड़तीस, थोड़ा सा स्लो खेलते हैं, मिडल ऑर्डर में खेलते हैं, लोअर ऑर्डर में खेलते हैं। विनोद भंडारी फिलहाल मैं इग्नोर करूंगा, खेलते भी तो पति जेसी ये पेस बॉलिंग करते हैं, left of medium. Rashid Khan, यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करूंगा, इन्होंने रिसेंटली फिनिश जो ओडीआई सीरीज हुआ था नेपाल ए के ए के लिए खेले थे दोस्तों, कनाडा के अगेंस्ट बहुत अच्छा खेला, तगड़ा खेलता है, हिटर है, डिफेंशियल हो सकता है, गुलशन झा की जगह ये आ सकते हैं और बॉलिंग से भी विकेट टेकर है। होता है ना कोई कोई बॉलर जो खराब बॉल में विकेट मिलता है, ये वो वाला बंदा है रशीद खान, डिफेंशियल ले सकते हो। सागर ढाकल इग्नोर। आते हैं दोस्तों नमीबिया की तरफ। उससे पहले लाइक नहीं किया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना और जुड़ना है आपको टेलीग्राम, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। नमीबिया से मलान क्रूगर, देखो यहाँ पे ना आइडियली टी ट्वेंटी आइस में ना डार्विन ओपन करता है लिंगन के साथ। रिसेंटली ओडीआई में मलान क्रूगर ने लास्ट मैच में अच्छा खेला, एक प्रोबेबिलिटीज है, श्योरिटी नहीं है कि ओपन आने का, बट एक चांस है ये ओपन कर सकता है, तो वैन लिंगन वन डाउन करेगा। अदरवाइज इनका जेन्युइन ओपनर वो टी ट्वेंटी I में निकोलस डर्विन और वैन लिंगन है। तो दोस्तों ये मे भी एक एक्स्ट्रा बॉलर खिला दे लोअर ऑर्डर में, ठीक है। अब इरासमस तब वन डाउन हो जाएगा, फ्राइलिंग आएंगे, जे स्मिथ। यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्बिनेशन मैटर करता है लेफ्ट राइट, अगर लेफ्ट ही आउट होता है तो दोस्तों फ्राइलिंग आते हैं, जब वैन लिंगन खेलते थे वैसे ही होता था, और अगर राइट ही आउट होता है तो इरासमस से भी टीम प्रमोट कर देते थे, क्योंकि देखो यहाँ पे हेवीली इंपॉर्टेंट होगा लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन मेंटेन करने का, क्योंकि अदरवाइज नेपाल से सभी ऑफ स्पिनर बॉल करने लगेंगे अगर दोनों लेफ्टी बैटर क्रीज में आ गया तो, ये एक चांसेस है। अब देखो यहाँ पे मलान क्रूगर, इन्होंने टी ट्वेंटी में एक मैच में तेईस रन बनाया, लिस्ट में तीन मैच में पचास रन, रिसेंटली ओडीआई में उनचालीस बनाया था, अच्छा कॉन्फिडेंट नॉक था। निकोलस डोविन दोस्तों सत्ताईस मैच में seven hundred seventy nine run, T twenty में इकतीस का एवरेज, ये टी ट्वेंटी में अच्छा हीटर है। देखो रिसेंटली ओडीआई में इसका फॉर्म कितना गंदा था, उससे पहले टी ट्वेंटी में डिसेंट क्रिकेट खेले थे। ये अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है इस मैच में, बट बैटिंग फर्स्ट हुआ तो इसको थोड़ा मुश्किल होगा अर्ली पेसेस को संभालना।
माइकल वैन लिंगन के बारे में मैं ऐड करूंगा, ये अच्छे ऑप्शन है और रिसेंटली ओडीआई में एक इकतीस एक तेईस का नॉक खेला, लेफ्टी बैटर है। ललित राजवंशी में भी पावर प्ले में आएगा तो उसके पीछे ये जा सकता है, बट डेफिनेटली यहाँ पे दीपेंद्र सिंह आयरे भी आ सकते हैं दोस्तों। चौबीस टी ट्वेंटी में इक्कीस का एवरेज है, थोड़ा ज़्यादा कंसिस्टेंट और सेफ ऑप्शन है कंपेयर टू निकोलस दाविन। वेन्यू में तिरपन का एवरेज, इसका वेन्यू रिकॉर्ड बहुत तगड़ा था। जो रिसेंट सीरीज हुआ था ना कीर्तिपुर में आ, cricket world cup league two, उससे पहले नमीबिया के प्लेयर्स के स्पेशली वैन लिंगन का रिकॉर्ड तगड़ा था इस वेन्यू में। इधर तो दोस्तों छारकार हो गया क्योंकि देखो बहुत ही ख़राब गंदा मतलब बैटिंग से परफॉर्मेंस चला कीर्तिपुर में recently cricket world cup league two के मैचेस में। जीरा डिरासमस तगड़ा ऑप्शन है रिसेंटली तो बॉलिंग से तीन विकेट एक विकेट तीन विकेट पाँच विकेट। दोस्तों लेफ्टी बैटर हो राइटी बैटर हो सबको आउट कर रहा था एरासमस और ये टी ट्वेंटी I format इसको सूट भी करता है। बढ़िया प्लेयर है, as a cap BC safest भी है। टी ट्वेंटी में बत्तीस का एवरेज है, बावन मैच के बाद ग्यारह सौ plus run, ninety five over पैंतीस विकेट। एसोसिएट कंट्रीज में मुझे इससे बेटर प्लेयर कोई नहीं लगता। देखो जिम्बाब्वे एसोसिएट कंट्रीज नहीं है, वो फुल नेशन कंट्री है, टेस्ट मैच खेलता है, बट नमीबिया एसोसिएट कंट्री है जिसमें से ये बंदा सबसे सॉलिड है एरासमस। जान फ्रेलिंग अड़तालीस टी ट्वेंटी में साठ विकेट एक सौ पचास ओवर, वेरी डिसेंट चॉइस है और इस मैच में ज़्यादा अच्छा है क्योंकि ना ओडीआई में इसने एक दो ओवर डाला। क्रूशियल पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लास्ट ओडीआई में इसने तीन विकेट निकाला, बॉलिंग भी डाला और चौंतीस रन बैटिंग से किया। और टी ट्वेंटी I में ना ये ऊपर बैटिंग करेगा, फ्रीली खेलेगा, पावर प्ले का फायदा भी निकाल सकता है अगर पावर प्ले में आया। इसको इधर टी ट्वेंटी I में रख लूँगा मैं, कैप भी बनाऊँ ना बनाऊँ टीम में रखूँगा। जे जे स्मिथ ये ना थोड़ा स्लो खेल रहे थे, अच्छा डिफेंस कर रहा था, बट ये टी ट्वेंटी I है, यहाँ पे हार्ड हिटिंग करना पड़ेगा। प्लेयर क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है, इकतालीस का एवरेज है टी ट्वेंटी I में, फोर्टी थ्री मैच में छियालीस विकेट, बट रिसेंट टाइम में इन्होंने बॉलिंग कम कराया। देखो लास्ट टी ट्वेंटी में दो विकेट जीरो विकेट एक विकेट, टी ट्वेंटी इसमें बॉल कर रहे थे। एक बार नंबर ऑफ बॉलर देख लो, अगर टीम ने एक्स्ट्रा बॉलर नहीं खिलाया तो दोस्तों मे भी ये बॉलिंग कर जाए, चांसेस कम है। हिटिंग करते हैं, middle order three down four down batting करते हैं। निकोल लॉफ्टी-ईटन ये बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं क्योंकि ओपोनेंट नेपाल के पास ज़्यादातर राइटी बैटर है। अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ लॉफ्टी-ईटन आपके लिए डिफेंशियल होगा। Leg break bowler part timer bowling करेगा, इसके पीछे जा सकता है ओपोनेंट। देखो रिसेंटली ओडीआई में फोर्टी नाइन एक विकेट, पाँच रन चार wicket, zero run zero wicket और एक विकेट बॉलिंग कर रहा था हर मैच में। और नेपाल के अगेंस्ट इसने अच्छा भी बॉल किया क्योंकि वही बात है लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन, अपने नेपाल के पास ज़्यादातर राइट ही है। Zane Green lefty batter forty six match दो सौ इक्यासी कोई नहीं लेगा, मैं भी नहीं लूँगा, प्रेफर भी नहीं करूँगा। ग्रैंड लीग में ले सकते हो, इसका वेन्यू रिकॉर्ड बहुत तगड़ा था, फिफ्टी थ्री का एवरेज, बट लास्ट सीरीज से पहले लास्ट सीरीज में सबका हालत खराब। Ruben Trumpelmann bowling first differential captain बना सकते हो। टी ट्वेंटी में एवरेज थोड़ा सा कम है, उन्नीस मैच में सिर्फ बारह विकेट, बट क्वालिटी वाइज कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। ओडीआई में इस वेन्यू में चार इनिंग्स में ग्यारह wicket. Bernard Scholtz ball first लेना ज़रूरी है, नेपाल के पास ज़्यादातर राइट ही बैटर है तो ले लो दोस्तों, सेफ रहेगा।
टी लूँगा मैं नहीं, फिलहाल मैं नहीं लूँगा। देखो इस वेन्यू में स्पिनर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है कंपेयर टू पेसर्स। लूँगा मैं नहीं, जिसको स्विंग नहीं मिलेगा तो बहुत टफ है इसको यहाँ पे अच्छा बॉल डालना। गाइस बेंच में जो प्लेयर है ना उनमें से जैक ब्रसेल एक प्लेयर है जो पावर प्ले में अच्छा बॉल कर लेता है। रिसेंटली ओडीआई में इसने दो विकेट भी निकाला था, बट वो पावर प्ले में था। JP Coetzee one down two middle order में बैटिंग करता है, टी ट्वेंटी आई में चांसेस कम है खेलने का, और हाँ ये खेल सकता है इस मैच में, ठीक है, ये एक चांस है, खेल सकता है तो खेलेगा तो two down three down. Van Lingen ideally open आना चाहिए। बेन सिकोंगो अगर खेलता है डिफरेंशियल ले सकते हो, बॉल फर्स्ट, शॉन फोचे इग्नोर करोगे। देखो सिंपल सा लॉजिक लगाना है, कीर्तिपुर ने फर्स्ट इनिंग्स में एक्स्ट्रा बॉलर ट्राई करो, मेरे को मना नहीं है। सेकंड इनिंग्स का आप फालतू का रिस्क मत लो बॉलर के साथ, ठीक है। और टी ट्वेंटी आई में कीर्तिपुर में ना रन अच्छा बनता है, ठीक है, ये वेन्यू अच्छा है, सब कुछ ठीक है, बट पावर प्ले में वो शुरू के कुछ ओवर्स आपको टैकल करना पड़ेगा। बट ये मैच ना थोड़ा दोपहर में होगा, तो वो शुरू का मॉइस्चर जो होगा ना वो धूप गिरने के बाद ना वो चला जाएगा, क्योंकि ये मैच ग्यारह ग्यारह बजे है नेपाल में, ग्यारह पंद्रह में है, तो हमारे यहाँ ग्यारह पंद्रह है, नेपाल में ग्यारह है मोस्ट प्रोबेबली, तो ग्यारह बजे है, तो वहाँ पे ना, और इतना दिन मैच हो रहा था नौ बजे, मतलब दो घंटा के बाद जो धूप गिरता है, इतना दिन जब ओडीआई मैच हो रहा था ना ग्यारह बजे से बैटिंग के लिए अच्छा हो जाता था पिच, तो दोस्तों वो जो धूप गिरेगा उससे दोस्तों पिच थोड़ा बेटर तो होगा, मे बी मैक्सिमम एक दो ओवर तीन ओवर थोड़ा बहुत कुछ रहेगा पिच में, अदरवाइज ये बैटर्स फ्रेंडली हो जाएगा बाद में। चलते हैं ड्रीम इलेवन टीम में, लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना दोस्तों, सब वीडियो को शेयर करना, और जुड़ना है दोस्तों आपको टेलीग्राम चैनल जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। गाइस फिलहाल जो मेरा ड्रीम इलेवन का टीम रहेगा ना उसमें मैंने वीसी बनाया कुशल भुर्तेल को और कैप्टन बनाया एरास्मस को। दोस्तों मैंने स्कोल्स को ट्राई किया, रूबन टॉपलमैन को ट्राई किया, राजवंशी हमारे पास है, कुशल मल्ला, सोमपाल कामी हमारे पास, दीपेंद्र सिंह आयरे, फ्राइलिंग हमारे पास, निकोल लॉफ्टीटन। देखो यहाँ पे ये एक बंदा है जिसके साथ रोटेशन कर सकते हैं हम लोग, और बाकी मैं आफ्टर टॉस आपको एक आधा एक्स्ट्रा बॉलर लेते हुए दिखूंगा, जैसे कि फिलहाल मैंने करण केसी नहीं लिया, केसी ले सकते हो, बॉलिंग फर्स्ट ज़्यादा बेटर होगा, तो लॉफ्टी टर्न की जगह केसी ले सकते हो, थोड़ा रिस्क लेके। फिलहाल ये रहेगा कवरेज इस मैच के साथ। अगले मैच के coverage update demo team share करूंगा टेलीग्राम पे। दोस्तों आपको जुड़ना है टेलीग्राम, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। Thank you guys, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you.